दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से lts में स्वागत है। आज हम एक कमेंट लेंगे, उन्होंने अपने जो है स्टॉक्स बताए हैं अपने पोर्टफोलियोज़ के। तो इन्होंने कहा है कि सर नमस्कार, प्लीज़ माय पोर्टफोलियो रिव्यू कर दीजिए, कोई चेंजेस करना है तो आप बताइए। इनकी उम्र जो है 48 वर्ष है। 48 वर्ष पहले सबसे पहले आपको नोटिस करना है कि 48 वर्ष है, ये ध्यान में रखते हुए मैं स्टॉक्स पे चर्चा करूंगा। अगर आपकी उम्र कम होती, मान लीजिए 25 वर्ष है या 30 वर्ष है, तो मैं डिफरेंट तरीके से बताता। तो सबसे पहले जो हम स्टॉक्स हैं एक बार नज़र डाल लेते हैं, उसके पश्चात हम ऊपर से फिर से आएंगे और चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे। देखिए यहाँ पे क्वांटिटी भी आपने दे रखी है और उनकी जो है बाइंग प्राइस भी है, तो हम उस पर भी नहीं जाएंगे। हम आपके स्टॉक्स के नाम पहले देख लेते हैं, क्या करती है company. Ad shop e retail अगर देखें तो ये भी एक छोटी कंपनी है, लेकिन प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। इस पर हमने अभी रिसेंट में वीडियो बनाया था। एफ एल इंडिया एक बढ़िया डिजिटल इंटरनेट की कंपनी है। आस्ट्रल लिमिटेड, आस्ट्रल लिमिटेड अगर आप देखें तो पाइपिंग में भी है, अधेसिव में भी 30% है, जहां से इनको रेवेन्यू प्राप्त होता है। बजाज finance टॉप की कंपनी एनबीएफसी की, इसमें कोई दो राय नहीं। कैम्प्स हो गई, कैम्प्स एक तरीके से आप वो कह सकते हैं कि जिस प्रकार से म्यूचुअल फंड्स और इंश्योरेंस कंपनियों के लिए टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करना, उनका रख रखाव मेंटेन करना, जिस प्रकार से सीडीएसएल आपके स्टॉक्स के बारे में करता है। क्लीन साइंस देखें, एक बेहतरीन केमिकल की कंपनी है। दीपक नाइट्राइट भी बेहतरीन केमिकल की कंपनी है। डिक्सन टेक्नोलॉजी अगर देखें, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरर है। डॉक्टर लाल पैथलैब लेबोरेटरी और इजी ट्रिप देखें, online travelling ticket hospitality. Happiest Minds IT software की है। एचडीएफसी बैंक आप सभी जानते हैं। IEX Indian energy exchange जो कि एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है बायर्स और सेलर्स को। इंडिया मार्ट एक business to business platform provide करता है। और इन्फोसिस आईटी सॉफ्टवेयर की टेक्नोलॉजी की। आईआरसीटीसी ऑनलाइन टिकटिंग और कैटरिंग की सुविधा। जुबिलेंट फूड पिज़्ज़ा वगैरह खाने पीने के प्रोडक्ट्स। लॉरस लैब फार्मा से संबंधित है। लक्ष्मी ऑर्गेनिक अगेन यहाँ पे केमिकल की कंपनी है। लिखता इंफ्रास्ट्रक्चर अगर देखें तो ये एक इंफ्रा जो कि अंडरग्राउंड पाइपिंग वगैरह के लिए ये सर्विस देती है अनेक अनेक कंपनियों को। मदरसन सुमी ऑटो इंसलरीज की कंपनी है। मुथूट finance गोल्ड लोन देने वाली मेजर कंपनी है। पिडिलाइट अधेसिव की कंपनी है, गोंद वगैरह सारे प्रकार के फेविकॉल वगैरह कंपनी है। पॉलीकैब अगर देखते हैं तो वायर्स एंड केबल्स की, स्विच गियर, फैंस, ये सारी चीज़ें बनाती है। और प्रिंस पाइप्स अगेन यहाँ पे पानी की टंकी, पाइपिंग के यूपीवीसी, सीपीवीसी और Reliance Industries, Jio telecom, refinery company और जियो मार्ट। रूट मोबाइल अगर देखें, सी पास सर्विस एक इंटरनेट की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कंपनी है। और टाटा एलेक्सी अगेन यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी कंपनी है।
नीचे कहते हैं प्लीज़ रिव्यू एंड क्या चेंज करना बताइए। तो आइए ऊपर चलते हैं। देखिए चेंज करने की बात तो नहीं है। सबसे पहले मैं आपकी उम्र का लिहाज करते हुए मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि मेजरली आप इस एज में जो भी कंपनियां ली हैं, देखिए कंपनियां आपकी बेहतरीन हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, और मोस्टली कंपनियों पे हमने भी वीडियोस बनाए हैं, तो इसमें प्रॉफिटेबल कंपनियां हैं और बिजनेस अच्छे से फल फूल रहा है सभी का, कोई ऐसी ख़राब कंपनी नहीं है। प्रमोटर वाइज भी देखा जाए तो ओवरऑल सारी कंपनियों के प्रमोटर्स भी अगर कोई है किसी कंपनी का तो अच्छे हैं। अगर मान लीजिए किसी कंपनी के प्रमोटर्स नहीं हैं, जो उनकी मैनेजमेंट टीम है वो अच्छे से चला रही है कंपनी का, मान लीजिए कैंप्स वगैरह हो गई। एड शॉप का देखते हैं तो एड शॉप पे हमने लास्ट टाइम जो वीडियो बनाया था, एक छोटी कंपनी है, अगर आप देखेंगे एक स्मॉल कैप से भी छोटी कंपनी है, मतलब 500 करोड़ से भी नीचे मार्केट कैप है। तो रिस्क एंड रिवॉर्ड वाला यहाँ पे चक्कर है, बिजनेस अच्छा है और F L India no doubt बेहतरीन कंपनी है। तो ओवरऑल मैं चाहूँगा कि आपने जो इतने स्टॉक्स लिए हैं, 28 स्टॉक्स हैं, आप चाहें तो थोड़ा सा टाइट कर दीजिए। जैसे कि एक सेक्टर में आपने कई कई कंपनीज ले रखी हैं। उदाहरण के लिए मैं अगर आपको कहूँ तो जैसे कि यहाँ पे आपने केमिकल की कंपनियों में ज़्यादा आपने बिलीव किया है, तो क्लीन साइंस, दीपक नाइट्राइट हो गई और उधर आपने लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स भी ले रखा है। तो इन तीनों में से चाहें तो आप एक को किसी को कम कर सकते हैं। हालांकि तीनों अपने अपने बिजनेस में काफ़ी अलग भी हैं, लीडर भी हैं, लेकिन थोड़ा सा दिल पे पत्थर रख के आप चाहें तो एक कंपनी कम कर सकते हैं। उसी प्रकार से अगर आप देखेंगे जैस, जैसे कि आपने ease my trip online travel ticket company ले रखी है, वहीं पे आपने आईआरसीटीसी भी, आईआरसीटीसी एक तरीके से देखा जाए तो गवर्नमेंट बैक्ड कंपनी है। ईज माई ट्रिप अगर अपने जो पीयर्स कंपनीज में है वही एक प्रॉफिटेबल कंपनी है। और इस प्रकार से अगर आप टेक्नोलॉजी कंपनी देखते हैं तो हैप्पीएस्ट माइंड से न्यूली लिस्टेड कंपनी है, लेकिन आपने और भी कुछ कंपनियां ले रखी हैं जैसे कि इन्फोसिस है और टेक्नोलॉजी के टाटा एलेक्सी भी है, यहाँ पे भी एक कंपनी कम कर सकते हैं। तो इस उम्र में मैं चाहूँगा कि जिनकी बड़ी मार्केट कैप है उन्हीं के साथ आप बने रहें, लेकिन कुछ आपको टाइट करना पड़ेगा क्योंकि ना तो आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं। अगर आपकी उम्र यहीं पे 30 वर्ष 25 वर्ष होती तो मैं आपको यही सजेस्ट करता कि मोस्टली जो कंपनी है 75% आप जो है छोटी कंपनियों के साथ जाते और 25% जो भी आपके टोटल पोर्टफोलियो या जो भी आपका फंड का एलोकेशन है वो आप लार्ज कैप कंपनियों के साथ जाते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको उल्टा करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको 75% जो है अपना कॉर्पस रखना पड़ेगा लार्ज कैप कंपनियों में और 25% जो है स्मॉल कैप की कंपनी। आस्ट्रल में अगर देखें दो कंपनियों समाहित हो रही हैं, एक तो इसमें अधेसिव का सेगमेंट है तो वहीं पे पीडीलाइट भी कंपनी इसके अंदर आ जाती है। और अगर आप पीडीलाइट लेके रखा है तो फिर आप जो है आस्ट्रल को कंसीडर ना करके आप प्रिंस पाइप को कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि प्रिंस पाइप मेजरली जो है प्लास्टिक के प्रोडक्ट्स में है, अधेसिव का सेगमेंट उनका बहुत कम है। लेकिन आस्ट्रल देखा जाए तो 70 परसेंट के आसपास जो है प्लास्टिक में भी और अदेसिव में 30 परसेंट के आसपास। तो वहाँ पे उस तरीके का आप जो है थोड़ा सा चुनाव कर सकते हैं, थोड़ा सा टाइट पोर्टफोलियो कर सकते हैं। बाकी ओवरऑल आपका पोर्टफोलियो मुझे ठीक लगा, इसमें कोई चेंजेस करने की आवश्यकता नहीं, बस थोड़ा सेक्टर में जो ज़्यादा हो रही है उनको आप टाइट कर सकते हैं। मान लीजिए इंडिया मार्ट हो गई, मान लीजिए एफएल इंडिया हो गई, रूट मोबाइल हो गया, इनमें से चाहें तो आप दो कंपनियां रख सकते हैं जो आपको ठीक लगे। अब रही बात बजाज finance की और मुथूट finance की, दोनों बेहतरीन कंपनियां हैं, लेकिन अब आपको चाहें तो आप चुनाव कर सकते हैं कि आप किस कंपनी के साथ जाना चाहेंगे। थोड़ा सा टाइट हो जाएगा पोर्टफोलियो ओवरऑल। उससे फ़र्क क्या पड़ेगा कि यदि आपका जो पैसा है आगे और भी अगर आप निवेश करने वाले हैं, आप एक बुर्ज खलीफा जैसी बिल्डिंग बनाने की कोशिश में हैं, न कि आप जो है हज़ारों घर बनाने की सोचें कि अफोर्डेबल हाउसिंग्स बना के आप छोड़ दें। बुर्ज खलीफा बनाएंगे, लिबर्टी ऑफ स्टेचू बनाएंगे, या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्टेचू जैसी कोई चीज़ बनाएंगे, दुनिया उनको देखने आएगी। अब एग्जाम्पल के लिए कहूँ कि अगर मान लीजिए किसी के पास पाँच छः कंपनियाँ हों, जैसे कि टी सी एस है, जैसे कि रिलायंस है, जैसे कि H D F C bank है, जैसे कि एस आर एफ है, अगर किसी के पास इनके पास पाँच पाँच हज़ार छः छः हज़ार क्वांटिटी है, तो सोचिए कि वो अपने आप में इतना दिग्गज, इतना महान आदमी होगा कि उसको डिविडेंड से ही इतना पैसा आता होगा कि उसका सारा खर्चा साल का निकल जाता होगा। तो कोशिश हमें यही करनी है कि अगर 48 साल की उम्र है तो बहुत ज़्यादा रिस्क भी आप नहीं ले सकते, लेकिन जो आपने कंपनियां चुनी हैं उनमें से थोड़ा सा आप कुछ कंपनियों को टाइट कर सकें, यही मैं कहना चाहूँगा। कई सारे सेक्टर्स आपने कवर किए हैं, ओवरऑल मुझे आपका पोर्टफोलियो ठीक लगा। और अगर आप मैनेज कर सकते हैं कि 28 कंपनियों को मैनेज कर सकते हैं तो आप मैनेज कर सकते हैं, इतना बड़ा परिवार आप मैनेज कर सकते हैं तो बेहतर है। लेकिन अगर आप 20 तक ले आएंगे तो थोड़ा सा और आपके लिए अच्छा हो जाएगा, यही मैं कहना चाहूँगा। अब जैसे डॉक्टर लाल पथ लैब है, बेहतरीन कंपनी है, एक लंबे समय के लिए फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, नित नए अपने जो है लेबोरेटरीज कई शहरों में खोलती जा रही हैं और देखा जाए तो आने वाले समय में भी इस चीज़ की काफ़ी डिमांड रहेगी। लेकिन हो क्या जाता है कि कभी मान लीजिए कोई एक बीमारी आती है और उस समय तो उनका व्यवसाय खूब फलता फूलता है, कई वर्षों का ये कमा चुके होते हैं जो नहीं कमा पाए थे, लेकिन अचानक से जब वो ग्राफ गिरता है तो कहीं ना कहीं जो वैल्यू माइग्रेशन होता है, जो एक पर्टिकुलर एक निवेशक होता है, चाहे फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हो, चाहे एफ I I's हो, चाहे डी I I's हो, कुछ सेक्टर्स में वो फोकस करते हैं। आपने ध्यान दिया होगा कुछ सेक्टर्स बहुत फलते फूलते हैं, चाहे वो केमिकल का रहा हो, चाहे एन बी एफ सी का रहा हो, समय दर समय उनमें जो है वैल्यूएशन दी जाती है। तो उस चीज़ का भी ज़रा ध्यान रखा करें कि किस सेक्टर में जो है अभी फ़िलहाल तेज़ी आने वाली है, तो ये भी आप समझ सकते हैं, उस हिसाब से आप रीबैलेंस कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो का। और भी मैं अपने दर्शकों से कहना चाहूँगा कि आप भी कुछ कहना चाहते हो इन सज्जन पुरुष के बारे में या इनके पोर्टफोलियो के बारे में कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में अपने विचार रख सकते हैं। Thank you for watching this video friends.